Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logic Pathshala. आज की इस video में हम कवर करेंगे 3rd of June 2023 के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस video का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप लोग टेलीग्राम पर logic Pathshala 16 को भी सर्च करके हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकती हैं। तो daily current affairs के साथ साथ हम आपको स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस भी कवर कराते हैं ताकि हम अच्छे से सभी पोर्शन को कंप्लीट कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, इस video को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। कामयाबी का जुनून होना चाहिए, फिर मुश्किलों की क्या औकात। देखिए, अगर हमारे अंदर ना सक्सेस होने का एक जुनून है, हमने एक दृढ़ निश्चय कर लिया है कि हम अपनी लाइफ में सक्सेस होएंगे ही होएंगे, तो कितनी भी प्रॉब्लम्स क्यों ना हो, कितनी भी मुश्किलें क्यों ना हो, तो वो हमारे सामने फिर कुछ नहीं है, हम उसे आसानी से फेस कर पाएंगे और उनसे बाहर निकल पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं इम्पॉर्टेंट डे से। तो आज है थर्ड ऑफ जून। आज के दिन इम्पॉर्टेंट डे होता है एक वर्ल्ड बाइसिकल डे। विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है 3 जून को। इस दिन देखिए रिकग्नाइज़ किया जाता है कि जो बाइसिकल है वो as a way to get a sustainable form of travelling, यानी ट्रैवल का एक सस्टेनेबल फॉर्म या स्थायी रूप से प्राप्त करने के तरीके के रूप में उसे रिकग्नाइज़ करने के लिए, क्योंकि साइकिल से देखिए वो हमारे फिज़िकली बहुत अच्छा है, हमारी फ़िज़िकल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है बाइसिकल। तो उसको एक ट्रैवल के माध्यम से किस तरीके से यूज़ कर सके, एक कैसे उसका एक तरीका हो, उसको रिकग्नाइज़ करने के लिए ये दिन मनाया जाता है। सबसे पहली बार ये दिन ऑब्जर्व किया गया था थर्ड ऑफ जून 2018 को। अब आती है थीम, तो इसकी थीम याद रखेंगे, riding together for a sustainable future. Friends, जो मई महीने के इंपॉर्टेंट डेज़ की video है वो अपलोड हो गई है, आप लोग इसको ज़रूर चेक करें। और इसके अलावा बाकी अदर जो मंथ्स की डेज़ और थीम्स की video है वो आपको डेज़ और थीम्स की एक प्लेलिस्ट है 2023 की, वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप वहाँ से देखें। हर एक महीने की एक अलग वीडियो है जिसमें हमने आपको याद भी करवाया है ट्रिक्स के माध्यम से, तो उससे आप देखिए हर महीने के जो डेज़ हैं उनको आसानी से याद कर सकेंगे। तो इन वीडियोस को ज़रूर चेक करें, उसके लिए आप लोग प्लेलिस्ट को देखें। स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, which of the following country has launched its first commercial grade satellite. हाल ही में किस देश ने अपना पहला वाणिज्यिक ग्रेड उपग्रह को लॉन्च किया है?
तो अभी रिसेंटली साउथ कोरिया ने जो है अपना एक कमर्शियल ग्रेड सैटेलाइट को लॉन्च किया है। साउथ कोरिया ने इसे लॉन्च कहाँ से किया है? तो इसे नारो स्पेस सेंटर जो कि गोहांग साउथ कोरिया है वहाँ से लॉन्च किया और इसमें नूरी रॉकेट का यूज़ किया गया है। ठीक है, याद रखेंगे फ्रेंड्स। तीन और देखिए नूरी रॉकेट्स हैं जिनको प्लान कर रहा है साउथ कोरिया लॉन्च करने के कब तक? 2027 तक। जो मेन सैटेलाइट है इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है verifying imaging radar technology and observing cosmic radiation in near earth orbit. तो इसका उद्देश्य है इमेजिंग रडार तकनीक जो है उसकी पुष्टि करना, उसको वेरीफाई करना, साथ ही में पास में जो निकट पृथ्वी के कक्षा में जो कॉस्मिक रेडिएशन है उनको ऑब्जर्व करना, उनका अवलोकन करना, ये इसका उद्देश्य है। साउथ कोरिया की बात करें फ्रेंड्स तो आप मैप में देखिए यहाँ पे आपको कोरिया दिख रहा है और यहाँ पे डिवाइड है और ये है साउथ कोरिया, इधर है नॉर्थ कोरिया। साउथ कोरिया की कैपिटल है सियोल, करेंसी है South Korean won, prime minister है हान डक-सू और प्रेसिडेंट है यून सुक येओल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है in which city the third India Vietnam maritime security dialogue has been held. तीसरा भारत वियतनाम समुद्री सुरक्षा संवाद किस शहर में आयोजित किया गया है? राइट आंसर है फ्रेंड्स, इसका आयोजन किया गया है कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। तो इंडिया वियतनाम के बीच जो तीसरा मैरीटाइम सिक्योरिटी डायलॉग है इसका आयोजन हुआ है न्यू दिल्ली में। दोनों साइड से देखिए जो मरीन एनवायरनमेंट है, इसे कहते हैं समुद्री पर्यावरण, उसको बेहतर बनाए रखने के जो तरीके हैं या किस तरीके से हम उसे मेंटेन कर सकें उस पर चर्चा की गई, जो कि दोनों कंट्रीज़ के इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा सहायक है। तो उन सभी पॉइंट्स के ऊपर डिस्कस किया गया इस डायलॉग में। और ये कौन सा एडिशन था, ध्यान रखेंगे ये था तीसरा एडिशन। कहाँ पे हुआ? न्यू दिल्ली में। Next question, the Indian G twenty presidency is organising the third employment working group meeting in which city? तो तीसरी एम्प्लॉयमेंट वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग है इसका आयोजन कौन से शहर में हुआ? तो सही आंसर है जेनेवा, स्विट्ज़रलैंड में जो है इसका आयोजन किया गया। ट्वेंटी एट जो जी ट्वेंटी मेंबर कंट्रीज़ है ट्वेंटी, जिसमें देखिए नाइनटीन तो कंट्रीज़ है और एक यूरोपियन यूनियन है, तो इसके seventy eight delegates, nine guest country, four international organisation ने इस मीटिंग को अटेंड किया।
बात करें जी ट्वेंटी से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की, तो देखिए अभी हाल ही में दूसरी G twenty anti corruption working group की जो मीटिंग है कहाँ पे हुई? ऋषिकेश में। दूसरी G twenty disaster risk reduction working group की मीटिंग हुई मुंबई महाराष्ट्र में। दूसरी ट्रेड और इन्वेस्टमेंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग हुई बेंगलुरु में। इसके अलावा देखिए तीसरी G twenty tourism working group की जो मीटिंग है ये हुई आपकी श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। Next question, how many railway stations to be upgraded under Amrit Bharat station scheme? तो जो अमृत भारत स्टेशन स्कीम है इसके तहत कितनी Railway स्टेशंस को अपग्रेड किया जाएगा? तो टोटल 1275 Railway स्टेशन जो हैं उनको अपग्रेड किया जाएगा। तो ये जो डिसीज़न है अभी हाल ही में न्यू दिल्ली में एक मीटिंग हुई थी, उसी दौरान ये डिसीज़न लिया गया और ये मीटिंग हुई थी Railway मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव की अध्यक्षता में। तो देखिए जो अमृत भारत स्टेशन स्कीम है, तो इस स्कीम के तहत देखिए जितने भी Railway स्टेशन होंगे ना उनको एक तरीके से मॉडर्नाइज किया जाएगा। नई नई जो फैसिलिटीज़ हैं जैसे वाईफाई एक्सेस हो गया या फिर साथ ही में जो प्लेटफॉर्म है उसको इम्प्रूव किया जाएगा और रूम्स फर्नीचर्स, तो ये सारी चीज़ें जैसे जो जितने भी पैसेंजर्स उनको ट्रैवल में बहुत आसानी हो, उनको एक अच्छा एक्सपीरियंस मिले, उसके लिए जो है सभी स्टेशंस को, जितने Railway स्टेशन को मॉडर्नाइज किया जाएगा इस स्कीम के तहत। और अभी two thousand one thousand two hundred seventy five railway stations को अपग्रेड किया जाएगा इस स्कीम के तहत। Next question, Ahmednagar district will be named after warrior queen Ahilyabai Holkar. Ahmednagar is a district of which state? तो देखिए अहमदनगर जो ज़िला है इसका नाम योद्धा रानी अहिल्याबाई होलकर के नाम पे रखा जाएगा। तो अहमदनगर जो है किस राज्य का ज़िला है? तो ये डिस्ट्रिक्ट है कौन से स्टेट का? महाराष्ट्र का। तो ये जो अनाउंसमेंट अभी महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर जो हैं एकनाथ शिंदे जी के द्वारा की गई और ये अनाउंसमेंट की गई एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हुआ था अहिल्याबाई होलकर जी की बर्थ प्लेस पर उनके two ninety seventh birth anniversary पर, तो उसी प्रोग्राम में जो है इसकी अनाउंसमेंट की गई। अहिल्याबाई होलकर जी का जन्म हुआ था 1725 में और she was a famous ruler of Indore kingdom. तो आपको याद रखना है कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट का नाम चेंज हो रहा है, अहमदनगर। अभी रिसेंटली देखिए महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे जी ने ये कहा था कि जो बांद्रा वर्सोवा सी लिंक है, ब्रिज है, उसका नाम रखा जाएगा किसके नाम पे? वीर सावरकर सेतु, उसे उसको नाम दिया जाएगा।
बात करते हैं महाराष्ट्र की, तो कैपिटल है महाराष्ट्र की मुंबई, चीफ मिनिस्टर है एकनाथ शिंदे, गवर्नर है रमेश बैस। चंदोली नेशनल पार्क, नेगांव, संजय गांधी, तडोबा, ये इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। हेरिटेज साइट्स में इंक्लूड है Ajanta caves, Ellora caves, Elephanta caves, Chhatrapati Shivaji terminus, Victorian Gothic and art deco ensembles of Mumbai. Folk dance है यहाँ के लावनी, नकाटा, कोली, लेजिम और गफा। महाराष्ट्र से बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ की, तो देखिए महाराष्ट्र ने अभी एक नया पोर्टल लॉन्च किया था और उसे नाम क्या दिया, शासन आपलिया दारी। इसके अलावा महाराष्ट्र की कैबिनेट ने अप्रूव किया जेंडर इंक्लूसिव टूरिज्म पॉलिसी को। महाराष्ट्र पहला स्टेट बना जिसने अप्रूव किया गुड गवर्नेंस रेगुलेशंस को। महाराष्ट्र की सरकार ने सलोखा योजना को शुरू किया। महाराष्ट्र के शहर नागपुर में एक नया इनिशिएटिव शुरू किया गया था बेगर फ्री सिटी का। महाराष्ट्र की सरकार ने डिसाइड किया कि फ्रीडम फाइटर्स की जो इनकम है उसको डबल किया जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स महाराष्ट्र पहला स्टेट बना जिसने लोकायुक्त बिल को पास किया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है महाराष्ट्र से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है which insurance company has launched a term insurance plan for type two diabetes. तो किस बीमा कंपनी ने टाइप टू डायबिटीज़ रोगियों के लिए एक टर्म इंश्योरेंस योजना को शुरू किया है? तो इस योजना को शुरू किया है फ्रेंड्स बजाज एलियांज इंश्योरेंस ने। ये जो प्लान है देखिए जो डायबिटीज़ वाले लोग हैं उनकी हेल्थ कंडीशन की जो बारीकियां हैं उनको ध्यान में रखते हुए उनको कवरेज ये प्रदान करेगी। तो जो प्री डायबिटिक और टाइप टू डायबिटीज डायबिटिक है उनको देखिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी जो है इसके तहत प्रोवाइड की जाएगी। तो ध्यान रखेंगे इसे बजाज एलियांज लाइफ इंश्योरेंस ने इसे लॉन्च किया है। अभी हाल ही में कुछ और फैसिलिटीज़ की बात करें तो यस बैंक ने देखिए अपना एक नया लोगो और लाइफ को बनाओ रिच कैंपेन को लॉन्च किया। राजोर पे ने टर्बो यूपीआई को लॉन्च किया एक्सिस बैंक और एनपीसीआई के साथ मिलके। इसके अलावा एक्सिस बैंक ने अभी डिजिटल ऑनबोर्डिंग प्लेटफॉर्म नाम दिया है सारथी, तो इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया। पेटीएम ने लॉन्च किया Paytm SBI card on RuPay network with NPCI. Bank of Baroda ने लॉन्च किया इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी, तो उन्होंने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पे इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी को लॉन्च किया।
अगला question, Ashwini Kumar has been appointed as a new MD and CEO of which bank? तो अश्विनी कुमार जो हैं अभी हाल ही में यूको बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं। यूको बैंक यानी यूनाइटेड कमर्शियल बैंक, इसकी स्थापना हुई 1943 में, हेडक्वार्टर है इसका कोलकाता में। एमडी सीईओ हैं अश्विनी कुमार और इसकी टैगलाइन है ऑनर्स योर ट्रस्ट। अब बात करते हैं बैंकिंग सेक्टर में ही कुछ अपॉइंटमेंट की, देखिए तो इससे रिवीजन हो जाएगा। कर्नाटक बैंक के एमडी सीईओ कौन बने? श्री कृष्णन हरिहर शर्मा। पेटीएम के पार्ट टाइम चेयरमैन बने हैं विजय शेखर, ये रीअपॉइंट हुए हैं। आईडीबीआई बैंक के डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बने जय कुमार एस पिल्लई। पेटीएम के प्रेसिडेंट और सीओओ बने भावेश गुप्ता। बैंक ऑफ बड़ौदा के एमडी और सीईओ बने हैं Devdutt Chand. Bank of India के एमडी और सीईओ बने कौन? रजनीश के। अगला क्वेश्चन देखिए, Who has been taken over as the Director General of Naval Armament? तो नेवल आर्मामेंट के महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला? तो किसे अपॉइंट किया गया है? सही आंसर है पी उपाध्याय जी को अपॉइंट किया गया है। पी उपाध्याय जी जो हैं ये 1987 बैच के इंडियन नेवल आर्मामेंट सर्विस के ऑफिसर हैं। उन्होंने नेवल आर्मामेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है इंडियन नेवी की, उसे ज्वाइन कब किया था? ट्वेल्थ ऑफ जुलाई 1989 में। Next question, who has been appointed as a member of the United Union Public Service Commission? तो अभी हाल ही में यूपीएससी के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है विद्युत बिहारी स्वेन जो है ये यूपीएससी में अभी मेंबर अपॉइंट हुए हैं। यूपीएससी की बात करें तो इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई फर्स्ट अक्टूबर 1926 को। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। चेयरमैन है यूपीएससी के मनोज सोनी। यूपीएससी एक सेंट्रल रिक्रूटमेंट एजेंसी है for group A officer post की under the government of India. Next question, who is the author of the book? Title क्या है इसका? रिंग साइड। तो रिंग साइड जो बुक है ये किसने लिखी है? करेक्ट आंसर है शशि थरूर, बहुत ही फेमस ऑथर हैं। देखिए उन्होंने इसको रिलीज़ किया है, लेकिन अगर बात करें ये बुक लिखी किसने है तो सही आंसर आपका रहेगा डॉक्टर विजय दर्डा। इन्होंने जो है ये बुक लिखी है। ठीक है, अगर पूछें कि लिखी किसने है, इसके ऑथर कौन है, तो ये बुक लिखी है डॉक्टर विजय दर्डा ने, लेकिन फेमस ऑथर ही हैं शशि थरूर, उन्होंने इस पुस्तक को रिलीज़ किया है। तो यहाँ दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है।
बात करते हैं कुछ और बुक्स की, तो देखिए बुक्स के नाम the golden years, the many joys of living a good long life, ये बुक लिखी Ruskin Bond. The Indian metropolis deconstructing India's urban spaces, ये बुक लिखी वरुण गांधी ने। Made in India 75 years of business and enterprise, ये बुक लिखी अमिताभ कांत ने। My life as a comrade, ये लिखी के शैलजा ने। कलेक्टिव स्पिरिट कॉन्क्रीट एक्शन, ये बुक लिखी है शशि शेखर वेम्पति ने। अगला question, which of the following country has won men's junior Asia cup 2023? अभी देखिए पुरुषों का जो जूनियर एशिया कप हुआ ये किसने जीता? तो ये टाइटल जीता है इस बार किसने? इंडिया ने। और इंडिया ने जो है इसमें फाइनल में किसे डिफीट किया? पाकिस्तान को। इंडिया ने इससे पहले भी तीन बार ये टूर्नामेंट जीता है, 2004, 2008 और 2015 में। ऑल्सो पाकिस्तान ने भी तीन बार इससे पहले टाइटल जीता है, 1987, 1992, 1996। तो इंडिया का ये कौन सा टाइटल हुआ? तो इंडिया ने जीता अपना चौथा टाइटल। सो फ्रेंड्स, यहाँ क्वेश्चंस का सिलसिला हो जाता है बिल्कुल कंप्लीट। अब आती है बारी स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस कवर करने की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, which strait divides Europe from Africa? कौन सा जो स्ट्रेट है जो कि यूरोप को अफ्रीका से विभाजित करता है? तो यूरोप और अफ्रीका की बात करते हैं तो इनको अल, इनको अलग या इनको सेपरेट कौन सा स्ट्रेट कर रहा है? तो आप ये देखिए कौन सा है, स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर। तो जो स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर है ये अटलांटिक ओशियन और मेडिटेरियन जो सी है इसको तो कनेक्ट करता है और ये यूरोप और अफ्रीका को क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है। Next question, the Blue Mountain peak is located in the state of India. तो ब्लू माउंटेन पीक जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये लोकेटेड है फ्रेंड्स कहाँ पे? मिजोरम में। जो ब्लू माउंटेन है उसको एक और नाम से जानते हैं, उसे फांगपुई जो है ये भी कहा जाता है और ये मिजो हिल्स में हाईएस्ट माउंटेन पीक है। Next question, India and Sri Lanka separated by dash. Bharat और श्रीलंका को किसके द्वारा अलग किया गया है? ऑप्शंस में देखें तो सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, पाक स्ट्रेट। तो पाक स्ट्रेट से पाकिस्तान मत समझिएगा। तो आप देख सकते हैं मैप में ये यहाँ पे पाक स्ट्रेट लोकेटेड और ये इंडिया और श्रीलंका को क्या कर रहा है, विभाजित कर रहा है।
Next question, which one of the following rivers crosses the equator twice? तो इनमें से कौन सी नदी है जो इक्वेटर यानी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? सही आंसर है जायरे। तो जायरे रिवर जो है इसे कोंगो रिवर भी कहते हैं और ये अफ्रीका की सेकंड लार्जेस्ट रिवर है। नाइल से छोटी है ये और ये क्या करती है, जो आप भी देख सकते हैं इक्वेटर है, इसको ये दो बार क्रॉस करती है, एक बार यहाँ एक बार यहाँ, तो दो बार जो है वो ये इक्वेटर को कट कर रही है। Next question, the river situated along the border between the United States of America and Mexico is dash. तो यूएसए और मैक्सिको की सीमा पे कौन सी नदी स्थित है? तो आप देख सकते हैं ये मैक्सिको इधर यूएसए है और ये जो है इनका बॉर्डर है, इस पे कौन सी रिवर आ रही है? रियो ग्रेनेड जो रिवर है ये फिफ्थ लॉन्गेस्ट रिवर है नॉर्थ अमेरिका की और पूरे वर्ल्ड की ये ट्वेंटीथ लॉन्गेस्ट रिवर है और ये लोकेटेड है यूएस और मैक्सिको को जो बॉर्डर है, तो यूएसए का जो टेक्सास लगता है यहाँ पे, तो इसके बॉर्डर पर ही जो है रिवर लोकेटेड है। सो फ्रेंड्स, क्वेश्चंस भी यहाँ पे हो जाते हैं हमारे सभी कंप्लीट। अब टाइम आता है रिविज़न करने का, तो चलिए हम लोग फटाफट से कल के क्वेश्चंस को रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, Jude Bellingham has been named Bundesliga player of the season for his incredible campaign, he is related to which sport? तो अगर बात करें जूड बेलिंगम, ये किस खेल से संबंधित हैं? तो इनका संबंध है फुटबॉल से। अगला question, who has become the first female NCC cadet in India to complete the advance mountaineering course in the Himalayan region of Uttarkashi in Uttarakhand? इस कोर्स को पूरा करने वाली भारत की पहली महिला एनसीसी कैडेट कौन बन गई? आंसर है Shalini Singh. Next question, who has been appointed as the managing director of Solar Energy Corporation of India Limited? So इसके अभी प्रबंध निदेशक के रूप में किसे अपॉइंट किया गया? आंसर है अजय यादव। नेक्स्ट है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन किया है National Institute of Open Schooling के साथ मिलके to facilitate the return of drop out to educational institutions? तो इसके लिए फ्रेंड्स बात करते हैं कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने ये साइन किया है। आंसर हो जाएगा मेघालय ने जो है ये एमओयू साइन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट की गवर्नमेंट ने अप्रूव किया the implementation of I tourism policy? तो आई या माँ पर्यटन नीति के कार्यान्वयन को भी मंजूरी दी है किसने? महाराष्ट्र सरकार ने। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया महाजनसंपर्क कैंपेन कौन से शहर में? तो राजस्थान के अजमेर शहर में इसे शुरू किया गया।
नेक्स्ट है University of Edinburgh and the Indian Consulate in the UK have collaborated to create the first open access course in which language. भा, किस भाषा में पहला ओपन एक्सेस कोर्स बनाने के लिए सहयोग किया है? तो ये कोलैबोरेशन किया गया है हिंदी कोर्स को, पहला जो हिंदी ओपन कोर्स है उसको जो है बनाने के लिए। नेक्स्ट है which country will host an oil and gas conference. तो अभी देखिए तेल और गैस सम्मेलन जो है इसकी मेज़बानी कौन सी कंट्री करेगी? तो ये आयोजित होगा सूरीनाम कंट्री में। Next question, Recep Tayyip Erdogan was re-elected as a president of which country? तो रेसेप तैयब एर्दोगन जो हैं हाल ही में तुर्की के नए राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुने गए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे वीडियोस के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। कल आप लोगों से हमने दो क्वेश्चन पूछे थे। पहला था कि जियो सिनेमा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो इसका आंसर है रोहित शर्मा। सेकंड था कि एल आई सी के चेयरमैन कौन अपॉइंट हुए हैं, तो आंसर है Siddharth Mohanty. So thank you so much friends, आप सभी ने बिल्कुल सही आंसर किए हैं। आज के हमारे कमेंट है साहिल सिंह एंड खुशबू सिंह जी का। So thank you both of you. तो अब आप बारी आती है आपकी आज के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। क्वेश्चन है देखिए, where was the joint military exercise X Kavach held. तो क्वेश्चन में पूछा है कि जो एक्स कवच देखिए जॉइंट मिलिट्री अभ्यास है ये कहाँ पे आयोजित किया गया था। दूसरा question, where was the programme commemoration of 50 years of Project Tiger inaugurated by Prime Minister Narendra Modi ji. तो प्रोजेक्ट टाइगर के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में जो प्रोग्राम था इसको कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? तो इन क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ फ्रेंड्स ये वीडियो हमारी यहाँ पे होती है कंप्लीट। आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी एक इम्पॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.